Hello everyone, मैं हूँ किरन शापरी और ये है आप लोगों के लिए कमिंग बीक का सापता ही कराशी फल ये 16th में से लेकर 22nd में तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रिडिक्शन्स हैं और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज लाइक, शियर और सबस्क्राइब करें इसके साथ साथ अगर आप डेली टारो रीडिंग में इंट्रेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और दूसरी बात इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं सन, साइन, मून, साइन, एसेंडेंट या फिर नाम के हिसाब से भी राशिया होती हैं उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं और अगर आप मुझसे पूछेंगे, तो मैं आपको यही कहूंगी, कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं, या पिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडि तो इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ ऐसे सिचुवेशन्स, कुछ ऐसे सिर्कुम्स्टांस रह सकते हैं, जिसकी वजए से एक फियर, एक इंसेक्यूरिटी आप महसूस कर रहे हैं, और शायद इसी लिए या फिर अदर्वाइज भी एक स्टक सी इनर्जीज रह सकती हैं, जहां पर आप बहुत कुछ करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, इस फिगर को भी अगर आप देख पा रहे हैं, तो इसके हाथ बंदे हुए हैं, पैर बंदे हुए हैं, और कुछ ऐसी सी इनर्जीज आपकी भी, again specifically आपके प्रोफेश बंदगी है, situations तो आएंगी ही, circumstances तो आएंगे ही, लेकिन उनको हम कैसे deal करते हैं, वो बहुत कुछ determine करता है, कि हम कितने खुश रहेंगे, कितने परेशान रहेंगे, तो दीगे, दो तीन चीजें जो इस week खयाल रखने की जरत है, वो ये हैं कि आप बहुत impulsive ना हों, आप बहुत जल्दबाजी, किसी भी चीज के लिए ना करें, और जितने आप flexible रहेंगे, हर चीज को लेकर, उतना ही एक better energies में भी, आप अपने आपको इस week पाएंगे, और देखिए, सबसे एहम बात ये काट कहता है, कि जो भी आप करें, चीजों को देखने का, deal करने का, अपन नजरिया, अपना perception जरूर बदलें, क्योंकि देखिए, कितनी बारी होता है, कि problems इतनी भी बड़ी नहीं होती है, या फिर उनका हल बहुत ही असान होता है, लेकिन उनको अपने mind में बहुत बड़ा बनाके, या फिर बहुत fixated किसी भी चीज के लिए होके, हम उनको properly नहीं deal कर पाते हैं, और फिर हम परेशान होते हैं, देखिए, मेरे psychology के सर हमेशा कहते थे, कि जब नजारा नहीं बदल पाएं, तो उसको ही देखने का नजरिया बदलने, नजारा अपने बदल जाएगा, तो इसी चीज का सबसे जादा ध्यान रखने की ज़रत है, हर चीज को different तर से आप लगों के लिए cards है, Queen of Wands, Rivers and Tower, और देखिए, Queen of Wands कहीं टारो में, बहुत एक enthusiasm, excitement की बात करती है, एक high energy levels की भी बात करती है, daring energies की भी बात करती है, और देखिए, यहाँ पे भी, अगर आप इस Queen को देख पाएं, तो इसके हाथ में एक जलती हुई मशाल है, तो एक fiery सी energies को Queen of Wands रिप्रेजन करती है, क्योंकि इस week यह card आप लोगों के लिए reverse है, तो कि इन ही energies में एक balance नहीं रहता हुआ दिख रहा है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप over excited, over enthusiastic किसी चीज़ के लिए हो रहे हैं, बहुत एक aggressive सी energies हैं, बहुत जादा ही एक high energy levels हैं, और बहुत एक low enthusiasm और excitement है, बहुत जादा आप डल महसूस कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अपने goal, अपने मकसद के लिए आप over action initiatives ले रहे हैं, आप over ही courageously चीज़ों को deal कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि आप लेना चाहा रहे हैं action initiatives, बहुत courageously deal तो करना चाहा रहे हैं लेकिन नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर से देखिए कहीं एक balance energies नहीं रह रहे हैं, और बहुत important है कि इन ही energies में एक balance आप लेकर आएं, और देखिए deeper level के लिए tower का card कहता है, solid foundation success with effort, तो किसी चीज़ को लेकर आप you know base अपना strong करना चाहा रहे हैं, एक solid foundation लेकर ना चाहा रह हैं, और देखिए general reading होती है, तो थोड़ा थोड़ा यहां पर सब के लिए differ करेगा, कुछ लोगों के लिए materialistic tangible चीज़ों से related, एक stability, एक security चाहा रहे हैं, या अपना you know, एक base solid करना चाहा रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि कोई relationship है, mother के साथ, या फिर father के साथ, या फिर spouse के साथ, या बच्चों के साथ, जिसको आप और strong करना चाहा रहे हैं, और देखिए बहुत ही clearly इस card में लिखा हुआ है, success with effort, अगर आप initiatives इसी direction में लेंगे, action लेंगे, थोड़ा ऐसा भी effort करेंगे, तो definitely आपको इस week success मिलेगा, and guidance है आप लोगों के लिए card है, dragons, और ये card कह है, slay them all, तो देखिए, यहाँ पर बहुत ही clear आप लोगों के लिए message है, कि जितनी जल्दी जो भी negative situations है, negative लोग है, negative thought process है, negative belief system है, उसको आप let go करेंगे, उसको आप you know, अपनी life से हटाएंगे, उतनी ही जल्दी एक सुकून, एक peace, एक happy energies आप अपनी life में लेकर आएंगे, and astrology से आप लोगों के लिए Aries sign का card है, और इसके हिसाब से Tuesday का दिन इस week आप लोगों के लिए significant रह सकता है, and lucky color आप लोगों के लिए होगा red, तो यह था से red areas आप लोगों के लिए coming week का सापता ही क्राशी फल, और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि यह कितना आपके तो professional fund के लिए, आप लोगों के लिए cards है, the magician rivers and bird flying, और देखें सबसे पहली बात, the bird flying का card कहता है, news is on the way, तो किसी खबर, किसी news, किसी email, किसी message, किसी phone call का, अगर आप इस week wait कर रहे हैं, तो यह card आपको यह नहीं promise करता कि इस week आपको मिल जाएगा, बट यह card definitely आपको कहता है कि वही खबर, वही news, वही email, वही message रस्ते में हैं, तो इस week नहीं, तो next week तक आपको जरूर मिलेगा, और surface level के लिए देखें, magician rivers का card, सबसे पहली बात, बहुत ही एक manipulative, बहुत ही एक clever cunning energies की बात करता है, और कुछ Capricorns के ऐसी energies हो सकती हैं, कुछ Capricorns की life में, या फिर professional fund में क जिनकी ऐसी energies हैं, और Capricorns अगर आपकी हैं, तो हो सकता है कि पीछे ऐसे circumstances रहे हों, पीछे ऐसी situations रही हों, जिसकी वज़े से या फिर otherwise भी, इस week आपको लग रहा है कि बहुत सादगी, बहुत simplicity से काम नहीं बनता है, और कहीं इसी सादगी, इसी simplicity की वज़े से, आपने अप कि अपरिकॉंस की healthy manipulation, कितनी बारी चीजों को deal करने के लिए चाहिए होती है, लेकिन दिखे, again मैं कहूंगी healthy होनी चाहिए, यानि कि आपका motive, आपका intention ठीक होना चाहिए, और अगर ऐसा है, तो दिखे, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपको लगे कि भई, आपके intention, आपके motives ठीक नहीं है, तो जरूर इस चीज को check करके correct करें, क्योंकि देखे, कभी-कभी गुसे में भी हम ऐसी energies में आ जाते हैं, और कहीं temporary एक फाइदा तो हमें हो जाता है, लेकिन long term में फिर हम बहुत परेशान होते हैं, तो फिर से देखे, इस चीज का खयाल रखें, और अगर क कोई बात नहीं, लेकिन अगर थोड़ा सा भी आपको लगे कि भाई उनकी manipulation and healthy है, उनके motives, उनकी intentions ठीक नहीं है, तो आप cautious रहें, आप conscious रहें, and personal front से आप लोगों के लिए the devil and bat के cards हैं, और देखे, devil कहीं एक काफी obsessive energies की बात करता है, pressure, stress, tension की भी बात करता है, हाला कि ये weekly reading है, तो बहुत बड़ा कोई मसला नहीं होगा, लेकिन फिर भी देखे, एक tension, एक stress तो रहता हुआ देख रहा है, और यहाँ पर सब के लिए इस tension, इस stress के लिए different reasons हो सकते हैं, लेकिन devil का card कहता है कि या तो आप situation, circumstances, लोगों को लेकर बहुत controlling, बहुत dominating हो रहे ह हैं, या फिर जो भी लोग आपके आसपास हैं, आपके loved ones, आपके close ones, या फिर कोई खास इंसान काफी आपको control करने की कोशिश कर रहे हैं, काफी you know आपको dominate कर रहे हैं, तो दोनों ही scenario में check करके correct करना बहुत important है, और देखिए यहाँ पर हो सकता है, बहुत सारे लोग कहें, मैं हम खुद को तो रोक सकते हैं, हम सामने वाले को control करने से, या फिर dominate करने से कैसे रोकें, तो देखिए सामने वाला हमें कैसे treat करता है, वो काफी हद तक हमारे ही हाथ में होता है, जब पहली बारी कोई हमें miss करेंगे तो उन्हें कहीं हिम्मत मिलती है next time भी हमें mistreat करने के लिए हमारे साथ गलत तरीके से भीव करने के लिए और देखिये जब दुबारा भी हम नहीं communicate करते हैं उनको और हिम्मत मिलती है और ऐसे ही उनकी आदत पर जाती है हमें control करने की हमें dominate करने की और फिर जब हमारा एक threshold आता है यानि की एक point आता है जब हम और जादा ये ही चीजे नहीं ले पाते हैं तो फिर हम बहुत परिशान होते हैं क्योंकि देखिए initially में शयद हम उस चीज को बरदाश भी कर लेते हैं लेकिन फिर से एक time आता है जब हमारा tolerance level खतम हो जाता है तो देखिए तब आप बोलते हैं उसका कोई फाइदा नहीं होता तब आप परिशान होते हैं उसका कोई फाइदा नहीं होता अगें देखिए जब पहली बारी कोई ऐसे आपके साथ बहेव करता है तब ही आप उसको communicate कर देते हैं या फिर बता देते हैं कि भई ये आप नहीं tolerate करेंगे तो next time उन वाला हमें कैसे treat करें और देखिए इसी चीज का खयाल इस week आपने जरूर रखना है देखिए English में कहावत भी है a stitch and time saves nine जब चीजे छोटी मोटी होती है या फिर problem मसले छोटे मोटे होते हैं उनको हम तब ही के तब ही deal कर लेते हैं तो उनको बड़ा होने से हम रोक लेते है तो इस चीज का भी खयाल इस week आप जरूर रखें and दिखिए devil के नीचे यहाँ पर bat ka card कहता है take care enemies are working against you तो हो सकता है जो भी इस week specifically आप अपने personal friend में चाहा रहे हैं कर रहे हैं उसके लिए आपके loved ones आपके close ones इतने supportive ना रहें या फिर कोई इंसान है जो काफी आप से jealous feel कर र लाना चाहा रहे हैं और देखिए आप में magician में भी हमने देखा था कि कोई इंसान काफी manipulative हो रहे हैं काफी diplomatically आपके साथ deal कर रहे हैं तो देखिए overall ही मैं कहूंगी कि आप blind trust या फिर blind faith किसी भी इंसान पर इस week ना करें थोड़े से cautious रहें थोड़े से conscious रहें and guidance से आप ल आपने कोई काम किया जिसमें आपको success नहीं मिला या फिर किसी इंसान के साथ आपका experience बहुत अच्छा नहीं रहा और इस week आप सोच रहे हैं कि क्या करें एक बरी और chance लें या नहीं लें एक बरी और try करें या नहीं करें तो बहुत ही clearly एकाट कहता है कि आप एक chance और जरू South Node का card है और देखे South Node astrology में के तू ग्रह को represent करता है और इसके हिसाब से देखे आप सारे ही colors पहने in fact white and yellow पहनेंगे तो जादा अच्छा रहेगा लेकिन आप gray black colors को इस week जरूर avoid करें significant दे आप लोगों के लिए इस week रहेगा Thursday तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए coming week अस आप आपता ही ग्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए तो चलिए एक वेरिस आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies हैं तो professional front के लिए आप लोगों के लिए cards है 7 of swords, rewards and ear और देखें सबसे पहली बात ear का card good news की बात करता है तो कोई अच्छी खबर, कोई अच्छी news, कोई अच्छा message, कोई अच्छा phone call, कोई अच्छी email इस week आपको मिल सकती है और देखें overall के लिए देखें तो यहाँ पे 7 of swords, rewards का card कहता है कि एक escapism वाली energies में आप रह रहे हैं जहाँ पे upfront होके कि इसी भी चीज को आप deal नहीं करना चाहा रहे हैं आप फिर नहीं कर रहे हैं, situation से, logo से, circumstances से, कहीं आप बचते-बचाते देख रहे हैं और देखें इस card को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो एक figure रात के अंधेरे में सर ढखके चुप-चाप कहीं जा रहे हैं तो फिर से द प्रेली तो हम चीजों को avoid कर लेते हैं लेकिन back end पे कहीं एक परेशानी, एक उल्जन रहती है और कहीं एक complete सुकून, complete एक peace of mind हम कभी भी नहीं महसूस कर पाते हैं और देखें वो चीजें भी कहीं फिर से मैं कहूंगी back end पे accumulate होती रहती हैं एक दिन इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम चाहा के भी उनको avoid नहीं कर पाते हैं और फिर हम बहुत बहुत परेशान होते हैं देखें इस बारी मैंने बहुत सारी readings में बोला है और आप लोगों को भी बोलूँगी कि English में एक कहावत है stitch and time saves nine तो जब मसले issues छोटे मोटे होते हैं उनको तब ही हम deal करके खतम कर देते हैं तो उनको बड़ा होने से हम रोक लेते हैं इस चीज का खयाल इस week आप जरूर रखें देखिया अगर आप फिर से मैं कहूंगी कि इस week चीजों को avoid कर देंगे तो इसका मतलब यह नहीं है कि वो चीजें खतम हो गई जैसे जब उल्लू बिल्ली को देखके उल्लू आही रही होती है लेकिन कुछ time के लिए वो bird नहीं देख पाती है और फिर बिल्ली उसको खा लेती है तो देखें आखें बंद करने से कुछ नहीं होगा बिल्ली को देखके उड़ने से ही वो चिडिया वो bird अपनी बचा सकती है तो दीकि ऐसे ही आप लोगों के लिए message है क personal front से आप लोगों के लिए seven of cups and flute के cards है और देकि flute का card कहता है disappointment in a friend or lover तो किसी खास friend से किसी खास इंसान से या फिर किसी loved one से आपको बहुत एक उमीद थी इस week किसी भी चीज़ की बहुत एक expectation थी again किसी भी चीज़ की तो इस week आपकी वो expectation आपकी वो उमीद पूरी होती you see, you know disappointment रह सकता है और शायद इसी लिए या फिर otherwise भी seven of cups का card कहता है कि आप किसी भी चीज़ पर focus नहीं कर पा रहे हैं बहुत एक distracted सी energies आपकी है जहां पर बहुत कुछ आप सोच रहे हैं कहीं एक vision create कर रहे हैं कहीं एक खौप देख रहे हैं लेकिन concrete realistic तरीके से कुछ भी action initiatives आप नहीं ले रहे हैं और हो सकता है कि कोई decision कोई choice भी आपको लेनी पड़े लेकिन बहुत again मैं कहूंगी distracted सी energies हैं एक confusion भी हो सकता है आप महसूस कर रहे हों जिसकी वज़े से आप you know कहीं वो decision वो choice नहीं ले पा रहे हैं या फिर नहीं ले रहे हैं तो बहुत important है कि in distractions को आ आप खतम करें जो भी आप चाहते हैं आप उसके उपर focus करें और जो भी action initiatives required है again वो भी आप ज़रूर ले और अगर ऐसा आप कर लेंगे queries तो इस week की energies को specifically अपने personal front में काफी better कर पाएंगे and guidance से आप लगों के लिए thorns का card है और ये card कहता है weave together the crown you deserve तो देखिए किसी को अगर आप थोड़ा सा मायूस थोड़ा सा उदास इस week पाएं या फिर किसी परेशानी में पाएं तो पूरी कोशिश करें कि कैसे आप उनको cheer up कर सकते हैं कैसे आप उनको better feel करा सकते हैं and astrology से आप लगों के लिए the 8th house का card है और इसके हिसाब से red color इस week आप लगों के लिए लगी रह सकता है and significant day आप लगों के लिए होगा Tuesday तो ये था एक वेडियस आप लोगों के लिए coming week का सापता है एक राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए चलिये बाइसे आप लोगों के लिए देखें कि coming week क्या लेकर आ रहा है क्या energies है तो professional front के लिए आप लोगों के लिए cards है four of pentacles, rivers and tiger और देखें tiger का card कहता है doing something risky taking a chance तो इस week specifically अपने professional front में आप कोई ऐसी चीज कर रहे हैं जिसको लेकर आप बहुत sure नहीं है जिसको लेकर एक security आप नहीं महसूस कर रहे हैं यानि कि एक risk एक chance आप लेना चाहा रहे हैं या फिर ले रहे हैं और देखें यहाँ पर सब के लिए different professional life से related areas हो सकते हैं जिसके लिए एक risk एक chance आप ले रहे हैं लेकिन tiger के उपर four of pentacles reverse का card कहता है materialistic tangible चीजों से related money, पैसे से related ये risk आप जादा लेते हुए दिख रहे हैं और देखें यहाँ पर भी थोड़ा थोड़ा सब के लिए different करेगा कुछ के लिए हो सकता है कि कोई savings आपने करी हुई है और उसको आप further invest करना चाहा रहे हैं किसी चीज में कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज को बहुत ही शिदद से बहुत ही महनत से आपने बनाया और उसी से ही related आप risk ले रहे हैं तो जो भी दो चीजे मेरे mind में आई मैंने कहा यहाँ पर सब के लिए again materialistic tangible चीजों से related money, पैसे से related different risk, different chance हो सकते हैं जो इस week आप लेना चाहा रहे हैं या फिर ले रहे हैं और मैं आपको यही कहूंगी पैसेस की calculated risk हमें हमेशा ही life में लेना चाहिए क्योंकि जब तक हम यह calculated risk नहीं लेते हैं तब तक एक growth, एक progress भी हम अपनी life में नहीं ला पाते हैं देखिए, रोज हम घर से बाहर निकलते हैं जहां पर accident होने का डर होता है हमारे गिरने का डर होता है और रोज यह risk हम लेते हैं क्योंकि हमें पता होता है कि अगर हम घर से बाहर नहीं निकलेंगे अपने आपको घर में बंद कर लेंगे बहुत safe, बहुत secure होने के लिए तो कहीं हम अपनी life को ही block कर देंगे तो ऐसे ही हम risk लेते हैं लेकिन बहुत ही calculated तरीके का risk होता है लेकिन जब हम गंदी तरीके से drive करते हैं तो वो एक uncalculated risk होता है और फिर से मैं कहूंगी इसी तरीके से अगर आप calculated risk ले रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है लेकिन अगर आप impulsive हो रहे हैं जल्दबाजी कर रहे हैं और बिना सोचे समझे कोई risk, कोई chance ले रहे हैं तो ज़रूर अपने आपको check करके correct करें और personal front के लिए आप लोगों के लिए night of swords reverse and hills का card है तो देखिए night starow में मैंने हमेशा कहा है change motion movement की बात करते हैं और इस week ये night आप लोगों के लिए reverse है तो इन ही चीजों से related छोटे मुटे issues, छोटे मुटे मसले रह रहे हैं और कहीं एक stuck energies में भी आप हैसूस करते हुए दिख रहे हैं क्य美元 एक shift एक movement आप लाना चाहरे हैं लेकिन नहीं लापा रहे हैं और यहा पर भी देखिए सब के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा कुछ के लिए simply हो जकता है कि आप travel करना चाहरे हैं नहीं कर पा रहे हैं कुछ के लिए हो सकता है किसी situation, किसी circumstances किसी relation या फिर किसी भी चीज में से बहुत speed से आप बाहर निकलना चाह रहे हैं, move on करना चाह रहे हैं, लेकिन आप नहीं कर पा रहे हैं, बहुत logically again चीजों को analyze करना चाह रहे हैं, mind से चलना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा भी आप नहीं कर पा रहे हैं और देखे deeper level के लिए hills का card कहता है obstacles to overcome तो देखे ये card भी उन्ही energies को और confirm कर रहा है कि छोटे मोटे issues, छोटे मोटे अरचने, छोटे मोटे obstacles रह रहे हैं और देखे मैंने हमेशा कहा है Pisces कि जो भी issues, जो भी मसले हमारी life में आते हैं जब हम उन्ही को ही लेकर बहुत strong हो जाते हैं या फिर अपने mind में बहुत उनके बारे में नहीं सूचते हैं बहुत उनको energy नहीं देते हैं तो वो मसले, वो obstacles बहुत छोटे हो जाते हैं और जब हम बहुत इनको अपने mind में बड़ा बनाते हैं तो फिर हम बहुत परिशान हो जाते हैं तो देखिए यहाँ पे इन कार्ट्स की तरफ से आप लोगों के लिए यही मेसेज है कि Obstacles, अरचने यह जिन्दगी का एक हिस्सा है और इनसे आप खबराएना जितना जादा आप एक Clarity ला सकें जो भी इस week आप कर रहे हैं उतना ही आप इन ही मसलों को और अच्छे से deal कर पाएंगे और जितना आप खुद को strong बना पाएंगे जितना आप इन ही मसलों को, इन ही issues को energy नहीं देंगे उतना ही यह मसले, यह obstacles खुद बखुद गायब हो जाएंगे आपका रस्ता clear होगा और आप आगे भी बढ़ पाएंगे तो देखे फिर से personal front में एक दो चीजों का खयाल रखने की ज़रत है सबसे पहली चीज की जो भी चीज को लेकर एक confusion आप महसूस कर रहे हैं उसी से ही related आप एक clarity ज़रूर लेकर आएं और इस week आप बहुत emotional बहुत sentimental किसी भी चीज को लेकर ना हो जितना आप mind से चलेंगे जितना आप logically चीजों को deal करेंगे उतना ही आपके लिए better रहेगा क्योंकि देखें मुझे ये लगता है कि जब हम over emotional हो जाते हैं चीजों को लेकर तब कहीं ये emotions एक काले बादल की तरहें हमारी समझ हमारी बुद्धी के सामने आ जाती हैं और फिर कहीं सही decisions सही choices हम नहीं ले पाते हैं तो देखें इनी चीजों का अगर आप खयाल रखते हैं तो इस week के energies को आप काफी better कर पाएंगे and guidance है आप लोगों के लिए protest का card है और ये card कहता है start a revolution तो देखें इस week कोई भी बात कोई भी चीज अगर आपको ठीक ना लगे तो आप beyond the point उसको tolerate ना करें उसी से ही related या फिर otherwise भी अपना viewpoint रखें अपने लिए जो भी आपके loved ones हैं उनके लिए आप stand जरूर लें यानि कि जो बात सही है उसको सही कहें जो गलत है उसको गलत कहें and astrology से आप लुगों के लिए Sagittarius sign का card है और इसके हिसाब से इस week ये low color आप लुगों के लिए lucky रह सकता है and significant day आप लुगों के लिए होगा Thursday तो ये था पाइसे आप लुगों के लिए coming week का सापता है क्राशी फल और नीचे मुझे comment section पर जरूर बताएं कि ये कितना आपके साथ resonate किया कितना आप connect कर पाए